नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। इस सीरीज़ का दूसरा वीडियो जावा सत्रह के साथ हम जो सीख रहे हैं। अभी eclipse डाउनलोड करने का टाइम आ चुका है। देखिए, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर दिया है पहले से ही, लेकिन मैं जो नए नया सीख रहे हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ कि आप कौन सा eclipse प्लीज़ डाउनलोड कीजिए। तो डाउनलोड eclipse ऐसे गूगल में टाइप कीजिए, ये वाला लिंक ओपन होगा। यहाँ पे एक डाउनलोड पैकेजेस बोल के है, इस लिंक में आप आएंगे तो आप डायरेक्टली इसको क्लिक मत कीजिए, डाउनलोड पैकेजेस बोल के एक है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। फिर यहाँ को, यहाँ पर आपको बहुत सारे eclipse के वर्जन्स मिलेंगे। टेक्निकली देखा जाए तो बहुत लोग इसी को यूज़ कर लेते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा Eclipse ID for enterprise Java and web developers, इसको आप डाउनलोड कीजिए। अम, जहाँ तक मैंने देखा है कि जो यहाँ पर मोर डाउनलोड्स पे आएंगे दूसरे बिल्ड्स, यहाँ पर जो दिसंबर 2022 का जो 4.26 वर्जन है, ये eclipse बहुत स्टेबल है, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। और यहाँ पर Windows x eighty six underscore sixty four इस लिंक पे क्लिक कीजिए। ये एक, आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक जिप फॉर्म में ये पेज में आएगा। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर आप अपने हिसाब से, मैंने तो अपना ऑटोमेशन फोल्डर में यहाँ पर eclipse को ऐसे रख रखा है, देखिए ये ऐसे डॉट जिप में डाउनलोड होता है। इसको यहाँ पर ही आप एक्सट्रैक्ट कर देंगे तो आपका eclipse extract हो जाएगा ऐसे। ये वीडियो ये देख रहे हैं, ये फोल्डर पहले ऐसे डाउनलोड होगा, जो ये वाला फाइल है ये डाउनलोड होगा। ये वैसे डाउनलोड्स फोल्डर में डाउनलोड होता है, विंडोज़ वालों के लिए डाउनलोड्स फोल्डर में होता है। मैंने वहाँ से कट मार के यहाँ अपने ऑटोमेशन फोल्डर में इधर पेस्ट कर दिया था। इसको मैंने फिर एक्सट्रैक्ट किया यहीं पर eclipse folder. देखिए लगभग आठ सौ तिरासी एम बी का फाइल है, आप इसको डबल क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आप eclipse dot E X E file को यहाँ पे डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि, अ, मेरी तरह डेस्कटॉप में शॉर्टकट आ जाए तो फिर आप इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए, ये ई एक्स ई फाइल के ऊपर राइट क्लिक कीजिए, शो मोर ऑप्शंस में जाइए, यहाँ पर सेंड टू में आपको डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट करना पड़ेगा। तो जैसे आप करेंगे ये आपको यहाँ पर बुला लेगा, तो आप डबल क्लिक करके ओपन कीजिए। ये पता नहीं क्यों टाइम ले रहा है। हाँ, अभी खुल गया। लॉन्च।
देखिए ये मेरा eclipse खुल चुका है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि मेवन हम लोग डाउनलोड और कॉन्फ़िगर कैसे करते हैं। उसके बाद हम एक pom.xml file में डिपेंडेंसीज वगैरह डाल के एक मेवन प्रोजेक्ट बनाएंगे। इस वीडियो में मैंने सिर्फ आपको eclipse डाउनलोड करना सिखाया और उसका शॉर्टकट कैसे यहाँ पे बुलाते हैं, कौन सा eclipse डाउनलोड करना है, कैसे डाउनलोड करना है। आप प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से दोबारा देखिए। आप चाहें तो ये लेटेस्ट वाला eclipse भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन ये दिसंबर 2022 का जो eclipse का ये वाला जो वर्जन है ये काफ़ी स्टेबल है। मैं काफ़ी टाइम से इसको यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी टाइम बोले तो चार महीने से यूज़ कर रहा हूँ, बहुत स्टेबल है। मैंने लेटेस्ट वाला डाउनलोड किया था, लेकिन एक दो बार हैंग होने के इश्यूज आए तो मैंने अनइंस्टॉल कर दिया, वापस दिसंबर 2022 वाले पे चला गया हूँ। तो अगर आप इसको देखेंगे, हेल्प पे जाएंगे eclipse के, तो देखिए ये मेरा दिसंबर 2022 का 4.26 वर्जन वाला है, काफ़ी स्टेबल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको सारा सब कुछ फीचर सब कुछ मिल जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि 2023 मार्च वाला अप्रैल वाला डाउनलोड करेंगे और 2022 वाला नहीं डाउनलोड करेंगे तो इसमें कुछ ज़्यादा फीचर्स हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी फीचर्स हैं आपको उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। जावा ऑटोमेशन और selenium java automation के लिए बहुत है। आप दिसंबर 2022 का डाउनलोड कर लीजिए, वो जिप होके डाउनलोड होगा यहाँ से फाइल, फिर आप उसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, फिर उसका शॉर्टकट एक्सट्रैक्ट करने के बाद डेस्कटॉप पे ला सकते हैं, आपकी मर्जी है। बस इस वीडियो में उतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you so much. Sarthak signing off.